Hello friends, welcome to my channel Best Knowledge. Today is my topic community health nursing. मैंने पिछली वीडियो में आपके साथ जो ये 2013 का previous question paper आपके साथ शेयर किया था, उनके जो आंसर हैं आज मैं आपको बताने वाली हूँ। ठीक है, ये हमारा फर्स्ट पार्ट था 2013 का previous question paper, जो कि हमारा फर्स्ट पार्ट था। आज हम इनके जो क्वेश्चंस हैं, इनके जो आंसर्स हैं, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहले आप इसमें देखिए क्वेश्चन कौन सा था, पाश्चराइजेशन। ठीक है, हम वन बाय वन करके जो वन वन मार्क्स की जो इनके आंसर है वो मैं आपको बता देती हूँ कि पाश्चराइजेशन क्या होता है। पाश्चराइजेशन क्या होता है? The heating of milk to such and temperature and for such period of time as required to destroy any pathogen that may be present while causing minimal change in the composition, flavour and nutritive value. इसमें क्या है, इस तरह के जो टेम्परेचर है, टेम्परेचर के जो मिल्क का जो टेम्परेचर होता है वो और उसमें जो फोर टाइम का पीरियड होता है उसकी जो टाइमिंग होती है उसको क्या डिस्ट्रॉय करना होता है, किसको, पैथोजन की हेल्प से। ठीक है, जो इसमें जो फ्लेवर्स होता है, न्यूट्रिएंट जो वैल्यू में क्या होता है, न्यूनतम परिवर्तन का कारण बन सकते हैं। इसके बाद आता है आईयूडी। ठीक है, आईयूडी क्या होता है, इसे हम बोलते हैं इंटर इंटरटेराइन डिवाइस कहा जाता है। It is temporary method of family planning. It is use to control of conception by the introducing a foreign body into the uterus such as copper T T. ठीक है, इसे कॉपर टी बोलते हैं। इसे इंटरडेराइन डिवाइस कहा जाता है। यह फैमिली प्लानिंग का जो अस्थायी तरीका भी होता है, इसका जो यूज होता है, ठीक है, गर्भाशय में फॉरेन बॉडी को क्या कर सम्मिलित करके गर्भाशय को नियंत्रण करने के लिए किया जाता है, जैसे कि कॉपर टी। कॉपर टी आप सबको मालूम होगा, जितने भी वुमन है जो, जैसे कि क्या होता है इसमें कॉपर टी का मतलब ये होता है कि अगर जो जैसे मैरिड जो वुमन होती हैं उनकी जो जैसे टू चाइल्ड हो जाते हैं, अगर उनको कोई बच्चा नहीं चाहिए होता तो वो क्या करते हैं, कॉपर टी का यूज़ करते हैं। यानी कि जो डॉक्टर से ही कॉपर टी लगवा लेते हैं, इससे क्या होता है, आप जो है प्रेग्नेंट नहीं हो पाएंगे। ठीक है, तो कॉपर टी जब तक लगी रहेगी तो आप प्रेग्नेंट नहीं हो पाओगे। अगर इसमें क्या है, ये प्रिकॉशन का सबसे बड़ा मेथड है। कई जो होती है इसमें ऑपरेशन नहीं करवाती हैं। जैसे भी इसमें क्या है, पहले ज़माने में क्या होता था कि जैसे जो वुमन का है पाँच से छः अगर बच्चे हो भी जाते हैं तो उसमें क्या ऑपरेशन करवा दिया जाता था। आज की डेट में क्या होता है, आज की डेट में ये होता है कि जो कॉपर टी है ये लगवा दिया जाता है, ठीक है। वो सोचते हैं कि जो ऑपरेशन है कराने से जो बॉडी है वो ख़राब हो जाती है, तो वो क्या करते हैं, कॉपर टी का यूज़ करते हैं। कॉपर टी से ये होता है कि आप जो है प्रेग्नेंट नहीं हो पाओगे, यानी कि अगर आपको ऑपरेशन नहीं कराना तो आप कॉपर टी का भी डॉक्टर से जाके कंसल्ट कर सकते हैं कि हमें जो है कॉपर टी लगवानी है, उसके अकॉर्डिंग आपको जो है डॉक्टर बता देते हैं तो वो कॉपर टी लगा देते हैं, ठीक है। ये जो होता है वन ईयर्स या सिक्स मंथ की इसकी जो है एक्सपायरी डेट होती है, इससे ज़्यादा ये नहीं रखी जाती, क्लियर। इसके बाद आता है कम्युनिकेबल डिजीज। क्या होती है communicable disease? The disease which is spreads from one person to another is called communicable disease. For example tuberculosis. इसमें क्या है, एक पर्सन से यानी कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलने वाली बीमारी को, यानी कि जो बीमारी होती है उसे क्या बोला जाता है, उसे जो है संक्रमण रोग कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद आता है environment. The term environment encompasses all the external and factors living and non living materials and non material which surrounded human being. इसमें क्या होता है, पर्यावरण जो होता है, आप समझ सकते हैं ना इन्वायरमेंट किसे कहा जाता है। पर्यावरण शब्द का जो अर्थ है सभी बाहरी कारकों का जीवित रहना, ठीक है। जो हम जैसे निर्जीव रहना जो होती है, इसमें इसमें लिविंग नो लिविंग को क्या करते हैं, ये मानव को घेरे हुए रहती हैं। जिस हम इन्वायरमेंट में रहते हैं, हमारे जो आसपास का जो एरिया होता है वो आप सबको मालूम है कैसा होता है, उसके अकॉर्डिंग हम उसे क्या बोलते हैं, इन्वायरमेंट बोलते हैं। इसके बाद आ जाता है हेल्थ। हेल्थ क्या होता है? Health according to W H O it is defined as a state of complete physical, mental, social, spiritual wellbeing and non merely absence of disease और इन्फर्मिटी। इसमें क्या बता रहा है आपको, इसमें क्या होता है कि इसके अनुसार, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग इसमें क्या कहते हैं, इसे पूरे शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, आध्यात्मिक जो स्थिति के रूप में परिभाषित किया जाता है और केवल डिजीज और दुर्बलता का भी अभाव नहीं होता है इसमें, ठीक है। इसके बाद आता है W H O. W H O क्या है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इसकी जो फुल फॉर्म है आपसे जो है फिलअप्स में भी पूछा जा सकता है, ट्रू फॉल्स में पूछा जा सकता है, वन मार्क्स में भी पूछा जा सकता है। इसकी जो है फुल फॉर्म बता रही है क्या है, World Health Organization. It is specialized non political and health agency of the United and Nations, the headquarters of Geneva, ठीक है। इसमें क्या बोल रहा है आपको, इसमें बोल रहा है डब्ल्यू एच ओ ऑर्गेनाइजेशन एक विशिष्ट और गैर राजनीतिक संयुक्त राष्ट्र के जो होता है उसमें संयुक्त राष्ट्र की जो स्वास्थ्य एजेंसी होती है, ठीक है। इसके बाद जो आता है कम्युनिकेशंस। कम्युनिकेशंस क्या होता है उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। It is defined as a process by which two or more person exchange or share an ideas, fact, feeling और एक्सप्रेशंस।
इसे क्या किया जाता है, इसे एक प्रक्रिया के रूप में क्या किया जाता है, यानी कि इसे परिभाषित किया जाता है, ठीक है, जिसके द्वारा दो या दो से अधिक व्यक्ति विचारों और भावनाओं या भावों का आदान प्रदान करते हैं। इसके बाद आता था इम्यूनिटी। इम्यूनिटी क्या है? इम्यूनिटी क्या है? It is a power of body to fight against the infections. यह जो क्या करता है, यह इन्फेक्शनों से लड़ने के लिए बॉडी की जो क्या है पावर जो होती है वो जरूरी होती है, ताकि वो जो है इन्फेक्शन है उससे फाइट कर पाए। अगर आपकी इम्यूनिटी वीक होगी तो आप क्या करेंगे, जो इन्फेक्शन है उससे फाइट नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए इम्यूनिटी का होना बहुत जरूरी होता है। इसके बाद आता है पोल्यूशन। पोल्यूशन में क्या बता रहा है, pollution is the introduction of contaminants into the natural and environment they cause adverse change. इसमें क्या आता है, पोल्यूशन जो है, पोल्यूशन प्राकृतिक वातावरण में दूषित यानी कंटामिनेट्स जो है पदार्थ होते हैं, ठीक है, पदार्थों का एक प्रजनन होता है जो कि प्रतिकूल परिवर्तन का भी कारण होता है, ठीक है। इसके बाद आता है एमएमआर। बाद आता है एमएमआर। एमएमआर में क्या है, maternal mortality rate is defined as a death of a woman while pregnant और within at 42 days termination of pregnancy for from any cause related to pregnancy it is measured by the formula. ये फॉर्मूला है, ठीक है, आपको बताना है। इसमें क्या है, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट बताना है, कैसे निकालोगे, गर्भवती होने पर या, ठीक है, प्रेगनेंसी यानी कि गर्भवती होने पर या प्रेगनेंसी से संबंधित किसी भी कारण से गर्भावस्था की जो समाप्ति है उसके 42 डेज में जो वुमन है की जो डेथ के रूप में इसे परिभाषित किया जाता है। इसके जो सूत्र हैं उसका जो मापा कैसे जाता है उसके बारे में बताना है। Total number of female death due to complications, ठीक है, और pregnancy and child birth और within 42 days of delivery. ये इनका आपको क्या बताना है, एक सूत्र बताना है कि आपको कैसे निकालना है, ठीक है। ये तो था हमारे जो वन वन मार्क्स के क्वेश्चन थे। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था ये है हमारा second question, define community health nursing, और बी में है discuss the qualities of community health nursing. अब हम इन क्वेश्चनों के बारे में भी देख लेते हैं। ये है Community Health Nursing, ठीक है। अगर आपके पास अगर ये बुक है, ये वाली बुक है कोल के के गिल के नाम से, तो पेज नंबर आपको बता देती हूँ, पेज नंबर 9 है, जिसके अंदर आपको ये है Community Health Nursing, जो इन्होंने पूछा कि Community Health Nursing क्या है, ये Community Health Nursing है, ठीक है, इसके बारे में आपको बताना है। Then इसके बाद आता है concept of health and disease, ये भी आपको इसमें राइट डाउन करना है। Then इसके बाद जो नेक्स्ट आता है, इसमें जो आपको यहाँ तक करना है, उसके बाद कंसेप्ट करना है, कंसेप्ट पूरे कंप्लीट करना है, biomedical concept, ecological concept and physiological concept and holistic concept and concept of well being, ठीक है। जो आपको ये करना है, कहाँ तक फिनिश करना वो मैं आपको बता देती हूँ। ये आपको यहाँ तक फिनिश करना है, ठीक है, कहाँ तक करना है, वेल बीइंग तक आपको फिनिश करना है, इसके आगे नहीं लिखना है, ठीक है। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था वो आप देख सकते हैं, इसमें discuss the qualities of community health nursing, इसके बारे में भी हम देख लेते हैं।
ये है पेज नंबर थर्टी फाइव जिसमें है qualities of community of health nursing. अगर इसमें आपसे जो है रोल पूछता है, इसमें आपको तो भी यही लिखना है, क्वालिटीज पूछता है तो भी आपको यही लिखना है, ठीक है। ये है qualities of community health nursing. इसमें क्या क्या लिखना है आप अपनी तरफ से भी लिख सकते हैं। जो क्वालिटीज है नर्स के अंदर क्या क्या होनी चाहिए, उसे सबसे पहले तो एजुकेटेड होना चाहिए, उसे Knowledge होना चाहिए, हर चीज़ के जो वर्क जो भी करे उसके बारे में Knowledge होना चाहिए, ठीक है। अपनी तरफ से भी इसे आप बनाकर लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, इसके बाद आता है डिफाइन प्राइमरी हेल्थ केयर, ठीक है, वो भी देख लेते हैं हम। ये है पेज नंबर 22 जिसमें है प्राइमरी हेल्थ केयर, ठीक है। जो इन्होंने पूछा आपसे कि डिफाइन कीजिए प्राइमरी हेल्थ केयर को, तो ये है उनका, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में पीएचसी भी बोला जाता है, ठीक है। ये आपको क्या करना है, इसको आपको पूरा लिखना है, कहाँ तक लिखना है वो मैं आपको बता देती हूँ। इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ तक आपको लिखना है इसके बारे में, फिर आपको डेफिनेशन लिखना है, फिर concept of primary health care लिखना है, और साथ में आपको ये फ्लो चार्ट भी बनाना है, और इसके बाद आपको जो लिखना है वो लिखना है, इसमें जो गोल आ रहे हैं वो लिखना है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव्स लिखना है, आपको यहाँ तक लिखना है, एलिमेंट्स तक नहीं लिखना, सिर्फ आपको ये है यहाँ तक फिनिश करना है ऑब्जेक्टिव से, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, ये आपको पॉइंट्स नहीं लिखना है, और ये लिखना है, गोल्स लिखना है, concept of primary health care लिखना है, ठीक है। जो इसके बाद जो नेक्स्ट आता था वो है हमारा, इसके बाद जो नेक्स्ट है वो है principles of primary health care. ये है principles of family health care के जो बारे में बताया गया है वो है ये कि जो प्रिंसिपल्स हैं वो क्या है, आप इसे देखिए। इसमें जो क्वेश्चंस हैं वो बता रखे हैं कि इसमें principles of primary health care, ये है आपके प्रिंसिपल्स, क्या क्या है इसमें देख लीजिए। इसमें आपको पूरे का पॉइंट, ये पॉइंट जो है सारों के सारे लिखने हैं, पॉइंट तो सेम रहेगा, और इसमें जो है आप जो इसके अंदर जो हेडिंग लिखनी है वो आप अपनी तरफ से भी लिख सकते हैं, ठीक है। ये पांच पॉइंट है, पांच पॉइंट जो है वो यहाँ तक फिनिश हो रहा है, आप इसे देख लीजिए, यहाँ तक फिनिश हो रहा है, और इस चीज़ का ध्यान रखना है, ये प्राइमरी हेल्थ केयर तक लिखना है। 25 पेज नंबर है और 24 जो पेज नंबर पर इसके प्रिंसिपल्स हैं, अगर आपके पास ये बुक है तो उसमें भी मिल जाएगा। तो ये प्रिंसिपल्स हैं। एंड इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है वो भी हम देख लेते हैं, जो क्या है इसमें, discuss the functions of primary health centre. हम इसके बारे में देख लेते हैं जो फंक्शंस है वो क्या है। ये है इसके functions of primary health centre, ठीक है। इनके कौन कौन से medical care, M M C H, family planning and welfare and school health services and improvement environmental and sanitation and control and surveillance और कम्युनिकेबल डिजीज, ठीक है। ये जो है रेफरल सर्विस तक आपका जो है ये पॉइंट है गाइस, ये आंसर है इनके, मतलब पॉइंट है, इनके बाद जो आपको खुद एक्सप्लेन करके बताना है, ठीक है। तो इसमें आपको जितना आप लिख सकते हैं मेडिकल केयर में आप कैसे कैसे कर सकते हैं वो सब आप लिख सकते हैं इसके अंदर, आपको इसमें कोई प्रॉब्लम ना आए। I hope कि आप बहुत ही बढ़िया तरीके से लिखें। तो ये इनके पॉइंट हैं, आप इसे देख लीजिए। तो इन पॉइंटों में जो आपको सिर्फ पॉइंट तो यही रहेंगे, इसमें जो आपको जो एक्सप्लेन करना है खुद अपनी तरफ से कीजिएगा, क्लियर। तो इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन था वो था फंक्शंस ऑफ प्रोटीन्स। क्वेश्चन आता है वो है फंक्शंस ऑफ प्रोटीन। गाइस इसका जो आंसर है, इसमें जो न्यूट्रिशन की जो बुक होगी आपके पास उसके अंदर आपको जो है ये सेम रहेगा उसका आंसर। इसमें जो है कम्युनिटी हेल्थ और उसमें सेम रहता है आंसर, कोई चेंजिंग नहीं है। अगर आपने वो बुक अगर परचेज कर रखी है तो बहुत ही अच्छा है। होम विजिटिंग क्या होता है इसमें मैं आपको पॉइंट बता देती हूँ। अगर प्रिंसिपल पूछे तो भी आपको ये लिखना, अगर होम विजिटिंग के बारे में पूछे तो भी आपको प्रिंसिपल लिखना है। इसमें क्या क्या लिखना है, नीड बेस्ड लिखना है। इसके पॉइंट देख लीजिए और इसके जो आंसर आप देख लीजिए, राइट डाउन कर लीजिए। उसके बाद जो नेक्स्ट आता है, उसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो है प्रायोरिटी एंड बेस्ड आता है, रेगुलरिटी आता है, फ्लेक्सिबिलिटी आता है एंड साइंटिफिक बेस्ड आता है, एनालिसिस बेस्ड आता है एंड इसके बाद आता है डेवलपमेंटिंग रिलेशनशिप आता है एंड सेंसिटिविटी आता है। इसके बाद आता है इवेलुएटिव, ठीक है। ये इसके पॉइंट्स हैं जो कि आपको अच्छे से देखना है और इसे राइट डाउन भी कर लीजिएगा क्योंकि ये जो पॉइंट है इन्हीं के थ्रू ही आप इसे लिख सकते हैं। और इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, इसके जो प्रिंसिपल्स हैं यानी कि हेल्थ एजुकेशन के, इसका जो आंसर है जैसे ही मुझे मिलेगा तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसके जो आंसर बता दूंगी। इसके बाद जाता है anaemia, bag techniques and prevention of water pollution, इसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। ये है आपका एनीमिया, ठीक है। इसमें कॉजेज आता है due to deficiency of iron लिखना है। इसके बाद साइन एंड सिम्टम्स लिखना है, वो देख लीजिए। साइन एंड सिम्टम्स में वीकनेस आते हैं, inability to do work and इसके बाद आता है फैटिग्यू, ये आपको पूरे पॉइंट्स लिखना है। और इसके बाद आता है बैग टेक्निक्स, ठीक है। बैग टेक्निक्स में आपको कैसे लिखना है ये पूरा आपको जो है पूरा लिखना है। Community bag is a bag which is a carried by the nurse during home visiting, ठीक है। बैग टेक्निक्स वो कैसे करती है होम विजिटिंग के टाइम पर नर्स जो है उसके बारे में बताना है। तो इसके जो है प्रोसीजर ऑफ बैग टेक्निक्स ये भी लिखना है आपको साथ में। इसके बाद जो आता है प्रिवेंशन ऑफ वाटर पोल्यूशन, उसके बारे में बताना है आपको। ये है उसका selection of source of water and national water supply. इसके बाद जो नेक्स्ट आता है, इसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो है हेल्थ एजुकेशन। इसके बाद है वॉलेंट्री हेल्थ एजेंसीज, ठीक है। ये इनमें पूरा कंप्लीट लिखना है आपको, इसके फंक्शन लिखना है। वॉलेंट्री हेल्थ एजेंसी इंक्लूड, इनमें सभी इंक्लूड होगा, पूरा का पूरा लिखना है आपको, ठीक है। यहाँ तक आप इसका जो आंसर खत्म होता है। Advantage of and breast feeding कैसे करती है एडवांटेज ऑफ ब्रेस्ट फीडिंग वो हम आपको बता देते हैं। ये है इसके breast feeding. Breast feeding milk is the most appropriate food is a child unit is 18 to 24 month of age, ठीक है। ये है आपकी ब्रेस्ट फीडिंग का जो आंसर है, इसमें मिलेगा एडवांटेज ऑफ ब्रेस्ट फीडिंग, ठीक है। प्रॉब्लम्स इन ब्रेस्ट फीडिंग इसके बारे में बताना है, या आप इसे पॉइंट में अच्छे देख लीजिए। ये इनके नेम पूरे बता रखे हैं, कैसे 24 आवर्स में देना चाहिए, क्लीन एंड स्टर्ल होना चाहिए मिल्क के बारे में कैसे कैसे देना है उसके बारे में बता रखा है, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट आता है ये है आपका कम्युनिकेशंस वाला जो आंसर है, इसमें मिलेगा process of communications and IT importance, ठीक है। ये क्या क्या है इसमें आप देख लीजिए, पूरा का पूरा सेंडर होता है, आप खुद को मालूम है कि जो हम अपना मैसेज है वो कैसे भेजते हैं उसके बारे में बताना, पहले क्या था और अब क्या था उसके बारे में बताना है। इसके बाद इंपॉर्टेंस लिखना है, फीडबैक रिसीवर्स कैसे करते हैं। इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है हमारा वो था communication process, sender message and channel of communication and receiver and feedback को इंपॉर्टेंस ऑफ कम्युनिकेशन, ठीक है। इनमें ये आपको पूरा लिखना है।
इसका जो आंसर है कम्युनिकेशंस का ये है, कॉम्प्लिकेशन तक आपको आंसर लिखना है। और ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो please like share and subscribe जरूर कीजिएगा। And thank you so much.